अगर आपको गार्मेंट स्टोर उपन करना हो तो आपको किस तरह के कीवर्ड चाहिए होंगे अब ही मैं आपको एक केस्ट टी दिखाऊंगा जिसमें मैं एक गार्मेंट स्टोर को एक्जैमपल लेकर उसके बिजनस को हम अंडर्सेंड करेंगे और उसके बाद हम ये देखेंगे किस तरह की कीवर्ड हैं जो उनको हेल्प कर सकते हैं उनके बिजनस में कर वो ये सेट बनना एं तो किस तरह की होना हिए को फर इसमपल अगर विजनस गार्मेंट ये बेच रहे हैं लेडिस गार्मेंट बेच रहे हैं और किट गार्मेंट बेच रहे हैं तो सवाल ये है कि अगर garment store open करना है तो किस तरह के आपको लगता है कि लोग keyword search करेंगे टेक्मेंट के लिए जरा इसको सोचिए कि आपको क्या लगता है कि किस तरह के keywords होने चाहिए या किस तरह के pages होंगे और किस तरह के लोग serches करते होंगे या आपके घरवले या आपके क्लाइंट्स के जो कस्टमर्स हैं वो किस तरह की सर्चीज करते होंगे उन चीज़ों को धूंडने के लिए ये चीज़े हमें गूगल से भी बताद चल जाएंगी लेकिन स्टार्ट करने के लिए हमें कुछ कीवर्ट्स लूँगा और इस कीवर्ट से हम अपनी रिसर्च स्टार्ट करेंगे आए देखते हैं मैं गूगल आइड्स में लॉगिन करूँगा और इसकी कीवर्ट टूल पे जाऊँगा मैं उसमें फाइंड करूँगा जैन्स गार्मेंट्स और अपनी सर्च स्टार्ट कर दूँगा जैसे कि आप रेक्ष सकते हैं कि मुझे काफी कीवर्ड मिल चुके हैं इसको और्गनेस करने के लिए मैं डाउनलोड कर लूँगा जैसे ये डाउनलोड होगा मैं इसका नाम चेंज करके जैसे गार्मेंट रख दूँगा मैं वापिस आँगा कीवर्ड टूल के अपर आपनी सर्च चेंज करूँगा परसमें मैं लिखूँगा मैं लेडीज गार्मेंट सर्च करूँगा और मैं देखूँगा कि इसकी गाउनलोड भी कर लूँगा ताकि मैं इसको बाद में गूगल ड्राइब में मैनेज कर सकूँ फाइल का नाम रीनेम किया और इसको सेफ कर लिया हम फिर आएंगे वापस गूगल के टूल के ओपर और यहाँ पर मैं सरच करूँगा किट्स गार्मेंट्स यह रिजल्ट्स भी मैं डाउनलोड कर लूँगा और इसको रीनेम कर लूँगा जैसे मैं तीनो फाइलें क्रिएट करूँगा मुझे गूगल ड्राइब में जाकर एक नए क्लाइंट के लिए एक नया फोल्डर बनाना है जिसका नाम मैं ABC गार्मेंट्स रखता हूँ और इसके अंडर मैं एक कीवर्ट का फोल्डर बनाऊंगा और उसके अंडर मैं फोल्डर बनाऊंगा कैटेगरी वाइस और मैं हर फोल्डर के अंदर उसकी कीवर्ट सेच की फाइल अप्लोड कर लूँगा जो मैं सब कर लूँगा तो मैं किसी एक कैटेगरी को पकड़ूँगा और उसको मैं कीवर्ड रिव्यू शुरू कर दूँगा तो यह स्पोस कि हम कीट्स गार्मेंट्स को लेते हैं वो इसको रिव्यू करते हैं कि उसमें किस सरा की कीवर्ड्स हैं जो लोग सर्च कर रहे हैं अपने बच्चों की गार्मेंट्स धूड़ने के लिए इसको और्गनेस करने के लिए मैं इसको फिल्टर लगाऊंगा और मैं कॉलम में एक नया क्रेट करके इसको मैं नम्बरिंग भी दे दूँगा यह फिल्टर याद रहे कि आपने पूरी डेटा के ओपर लगाना है इंक्लोडिंग नम्बरिंग कॉलम इंफ्रमेशन को विजिबल रखने के लिए मैं आपपर से लॉक कर लूँगा इसको और इसको मैं सॉर्ट भी कर लूँगा हाईएस्टो लोईष्ट ताके मेरे पास वो कीवर्ड उपर आज़ें जो सबसेधा सर्च होते हैं जैसे कि आप देखेंगे के सबसेधा सर्च होने वाले जो कीवर्ड है वह बेबी गर्ल्स ड्रेसिस हैं जो के 10,000 से 1,000,000 दफ़ा सर्च किया रहे हैं फिर बेबी ड्रेस है जो के सेम दसजार से एक लगदावा सर्च किया जा रहा है और इसी तरह से अगर आप निचे स्क्रोल करते जाएं तो गर्ल्स क्लोथ, बेबी क्लोथ, किड्स ड्रेस, चिल्डन ड्रेस सारे डिफरेंट नेम्स हैं सेम चीजों के जो लोग सर्च करते हैं और उनको फिर वो बाय करते हैं जाके अगर आप गारबन सो चला रहे हैं तो आपके लिए बहुत हम्पार्णट है कि आप पेजिस बनाएं जिसमें बेबी ड्रेसे है या बेबी कल ड्रेसी या बेबी बॉय ड्रेसी और इसके बाद पो न्यू बाइबी अनुबरुम बेबीज से उन सब के लिए आप अलग क्लो या नए pages बनाकर आप उनको वो keywords assign कर सकते हैं मैं इसमें से कुछ targeted keywords highlight कर सकता हूँ वो keywords जो मझे लगता है कि help करेंगे बाद में उनको मैं yellow करूंगा जो मझे लगता है कि अभी वो keywords चाहिए है जो money keywords है या जो बड़े targeted keywords है जो मुझे sales generate करके दे सकते हैं मैं उनको green mark करूंगा और फिर मैं उनके keywords को website की games मैं associate कर दूंगा उनके pages के साथ जब आप एक कैटेगरी को कर चुकी होंगे तो आप सेम काम दूसरी कैटेगरी में भी करेंगे और फिर तीसी कैटेगरी में भी करेंगे और यह जब तक आप करते रहेंगे जब तक आप पूरी एपसिट की keywords निकाल कर उसको optimize ना कर लें या उनको short list ना कर लें मैं आपको quickly gents garments में दिखा देता हूँ कि किस तरह से लोग अपने gents की garments सर्च करते हैं और अगर आप एक gents की garments का store चलाएंगे तो आपको कैसे उसको optimize करना है अपने right keywords की ग्रेंगे इसको मैं highest to lowest sort करूंगा और आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा जो सर्च होने वाला keyword है men's fashion है men dress है men dress design है शलवा कमीज है शेरवानी है men's clothing है अगर आप यह सारी products provide करते हैं तो आपको यह keywords कापी helpful रहेंगे अब यह online shopping for men बड़ा generic keyword है मुझे यह नहीं पता कि लोग इसमें क्या सर्च कर रहे हैं लेकिन अगर मैं garment store हूँ तो मुझे यह keyword बिलकुल भी suit नहीं करेगा तो इसलिए मैं इसको priority पर नहीं रखूँगा लेकिन अगर कोई men's shirt online shopping सर्च करें तो मैं इसको priority पर रख सकता हूँ क्योंके मैं shirts यह clothing वो sell कर रहा हूँ some address for men भी मेरे लिए एक target keyword हो सकता है मैं इसको एक page पर optimize कर सकता हूँ इसी तरह से आप नीशे चलते जाएंगे और अपने target keywords को highlight करते जाएंगे और बाद में यह keywords आप जब group में निकालेंगे उसके बाद इसको associate कर लेंगे यह practice आप ladies garment साथ करेंगे और इसी तरह से आप जितने भी sections आप website के single products और उसके बाद categories आप उन सब के साथ ऐसे ही करके एक proper फूरी keyword की research आप organize कर लेंगे तो trainees जैसे कि हम देखा इस lesson में हमने एक example लिए garment store की किस तरह से एक नया garment store अपनी अगर website बना चुका है या अपनी website बनाना चाहता है तो keyword search करके अपनी pages का structure अपनी demand oriented information website पे डाल सकता है उसको exactly पता होगा कि लोग क्या search कर रहे हैं और उसको क्या बेचना है अगर उनको ये नहीं पता होगा तो वो ultimately क्या करेंगे कि वो सब कुछ तो डाल देंगे website के ओपर लेकिन ये अंदाजा लगाना मुश्किल होजएगा कि क्या जादा बिकेगा क्या कम बिकेगा और किसको जादा उनको बेचना चाहिए तो ये keyword search बड़ी clarity से आपको बता देती है कि लोग क्या search कर रहे है और एक अच्छा business audience को follow करता है जैसे वो audience को follow करेगा वो products जादा रखेगा जो लोग जादा पसंद करते हैं और उन keywords के games optimize करेगा जो लोग search कर रहे हैं ultimately जब आप Google में rank करेंगे इन keywords के games तो वो people right pages पर जब land करेंगे तो sales और leads पर बड़ेंगी